Hi friends, how are you all? आज हम करने वाले हैं बहुत सारे stationeries explore. But wait wait wait, can you guess this city? Here are some hints for you. अगर गेस कर पाओ तो जल्दी जल्दी से कमेंट्स में बताओ। यस, इट्स अहमदाबाद। और अभी मैं जहाँ पे खड़ी हूँ वो है sky blue stationery mart of Ahmedabad. तो चलिए चलते हैं बहुत सारी स्टेशनरीज की ओर और करते हैं इस मार्ट को एक्सप्लोर। तो अंदर जाते ही हमें मिले दो बड़े सेक्शंस जिसमें थे ball pens, gel pens, pencils वगैरह वगैरह। एंड वैरायटीज भी बहुत सारी थी और सारे सेक्शंस में प्राइस भी मेंशन किए हुए थे। इनमें से कुछ कुछ पेन्स तो ऐसी है जो हमने ऑलरेडी बहुत बार यूज की हुई है। एंड इस तरह से डिस्प्ले में से सिलेक्ट करने में ना काफी मजा आता है बिकॉज हम वो सारी वेराइटीज एक्सप्लोर कर सकते हैं जो हमने कभी यूज ही ना की हो। एंड ये है बहुत सारे अल्फाबेट्स वाली पेन्स। इनमें से मुझे तो मेरे नेम का फर्स्ट लेटर मिल गया, अगर आपको भी मिल गया तो कमेंट्स में बताओ। ओ, ये पेंसिल्स तो कुछ यूनिक लग रही है, इसमें थ्री डिफरेंट कलर कॉम्बिनेशंस है, सो हमने उनमें से एक ली। इसमें एक स्पेशल थिंग भी है बट वो मैं आपको बाद में बताती हूँ। फिलहाल बाकी की सारी पेंसिल्स देख के हम आ गए स्लाइम्स वाले सेक्शन में। स्लाइम्स के तो डिफरेंट कलर्स भी थे एंड यहाँ पे स्लाइम एक्टिवेटर भी था जो जनरली सब जगह पर नहीं होता है। एंड स्लाइम के कलर्स में से आपको कौन सा कलर सबसे बेस्ट लगा? मुझे तो पिंक एंड येलो बहुत अच्छे लगे। ये है अगेन अ बिग सेक्शन जहाँ पे है different colours, pencils, erasers, crayons वगैरह वगैरह। So let's explore products of this section. ये है हमारे रेगुलर वाले oil pastels, brush pens, fluid acrylic colours and ये एलिफेंट तो म्यूजिक सुनते सुनते ही डांस कर रहा है। देन डॉम्स के पोस्टर कलर्स थे, मेटालिक मार्कर पेन्स थी एंड और भी बहुत कुछ था। वाटर कलर केक्स के पैकिंग में दोनों साइजेस अवेलेबल थी। ये आर्ट किट में ना बहुत सारे प्रोडक्ट्स थी एंड पेंसिल्स में हमने देखी कुछ unique things like Disney theme pencils. Oh wow, ये शार्पनर एंड इरेजर्स एकदम ही डिफरेंट है लुक में। तो चलो अब क्ले के डिफरेंट पैकिंग्स देख लेते हैं। डिफरेंट कलर्स वाला पैकिंग भी था एंड ओनली वन कलर वाला भी था, लेकिन इसमें पॉलीमर क्ले भी थी। अरे दीदी, ये वाला एलिफेंट समर एंजॉय कर रहा है ना वाटरमेलन खा के। कुछ स्टैम्प्स एंड पेंटिंग किट्स देख के आ गया unique section kitty, Barbie and unicorn तीनों थीम के कॉम्बो पैकिंग्स का। वैसे किटी, बार्बी एंड यूनिकॉर्न तीनों में से अगर कोई एक चूज करना हो तो मेरे लिए तो डिसाइड करना बहुत ही कंफ्यूजिंग रहेगा बिकॉज तीनों ही मेरे बहुत ही फेवरेट है। आई थिंक आपके लिए भी वो डिसाइड करना उतना ही डिफिकल्ट होगा। एंड ये है पफी पेंस जो हमने अभी तक कभी ट्राई ही नहीं की है। एक इंटरेस्टिंग थिंग बताऊं, ये चारों पेंसिल पाउचेस में यूनिकॉर्न थीम ही है।
फिर मम्मा को दिखी ये बहुत ही बड़ी किट एंड ये किट मम्मा को बहुत ही यूनिक लगी। एंड ये वुडन कलर पैलेट भी because हमारे पास ऐसी कोई वुडन की कलर पैलेट नहीं है। तो मम्मा ने कहा, ये बहुत ही अच्छी है एंड इसे तो लेना बनता है। वो लेके मैं तो देख रही थी ये पाउचेज वाला सेक्शन। क्या आपको पता है इस तरह की पेंसिल्स का एक सेट हमारे पास भी है जिसमें बॉक्स ब्लू कलर का आया है। अगर आप रेगुलर व्यूअर हो तो आपको पता होगा। एंड मैं आपको एक हिंट भी देती हूँ, वो पूरा सेट आया था एक कंपास बॉक्स में। यहाँ पे एक दूसरा डिस्प्ले हमें पेन्स के डिस्प्ले जितना ही बहुत अच्छा लगा। ये है पेंट ब्रशेस एंड मार्कर्स वाला डिस्प्ले। जब हम शॉप्स में लेने जाते हैं तो हम वही प्रोडक्ट्स मंगाते हैं जो हमें एग्जैक्टली चाहिए, बट ऐसे डिस्प्ले में हमें उसी प्रोडक्ट्स के रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शंस एंड वेराइटीज मिलती है, तो हम ज़्यादा अच्छे से सिलेक्ट कर पाते हैं। एंड प्राइस, क्वालिटी सब कुछ कंपेयर करके जो बेस्ट लगे वो ले सकते हैं।
I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be.
यह है दूसरा बड़ा वाला सेक्शन जो है डिफरेंट साइजेस के ब्रशेस एंड फाइन लाइनर्स का। तो चलिए इनमें से भी कुछ मार्कर्स ट्राई करते हैं एंड हमें कुछ ब्रशेस भी चाहिए तो वो भी ले लेते हैं।
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
अभी देख अभी देखते हैं डिफरेंट कलर्स की tubes like acrylic colour tubes, water colour tubes वगैरह वगैरह। वैसे हमने एक बार ना फ्लोरोसेंट कलर ट्यूब्स भी ली थी एंड वो एक बार ट्राई भी कर ली है। फिर पहुंच गए हम हाईलाइटर्स वाले सेक्शन में। सारी रेगुलर वाली एंड ग्लिटर हाईलाइटर्स तो थी ही, but these are super unique. Then Fevicol, Fevikwik, sticks वगैरह बहुत से गम्स थे एंड छोटी छोटी डिफरेंट कलर्स की क्लिप्स के साथ ही यहाँ पे थे मिनी हाईलाइटर्स। और अगर हमें पैकिंग में नहीं लूज में कुछ कलर्स लेने हो तो उसके लिए ये सेक्शन था। Now again one unique thing, ये mini clip board. Pen holders भी कुछ कुछ टाइप्स के थे तो फिर हमने वो देखे एंड then diaries. ऊपर छोटी वाली डायरीज थी एंड नीचे रेगुलर साइज वाली, तो मम्मा को छोटी वाली चाहिए थी इसलिए हम वही ढूंढ रहे थे। एंड यस, यहाँ पे साथ में ना डॉटेड डायरीज भी थी।
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
फिर water bottles, lunch boxes and cute cute school bags के बाद हमने देखी फेरी लाइट्स, बट वो हमें एग्जैक्टली चाहिए थी वैसी नहीं थी। यहाँ पे है वाशी टेप्स का खजाना। कुछ थीम्स पर वाशी टेप्स, प्लेन, ग्लिटर वाली एंड डिजाइनर वाशी टेप्स से तो ये पूरा सेक्शन भरा हुआ था। Then M D F keychains बनाने के लिए किट्स थी, छोटे छोटे मंडाला आर्ट्स भी थे एंड कार, प्लेन, रेनबो वगैरह डिजाइन्स भी थी इसमें। दीदी ये बनी फनी क्लिप्स तो बहुत ही क्यूट है ना? यस, बहुत सारे क्लिप्स कवाई है। इनमें से अभी तो कुछ स्टैम्प्स लेने नहीं है क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी कुछ स्टैम्प्स पड़े हुए हैं। ये स्टेशनरी शॉप में सरप्राइजिंगली नेल स्टिकर्स भी थे। कुछ ऐसी जार हमारे पास भी है। ये है क्राफ्ट वाला सेक्शन एंड इसमें सारे केक टॉपर्स भी थे।
Cause I've been living life Like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
अब आ गया कलर्स एंड कैनवसेस वाला सेक्शन। हमें कुछ इस टाइप से छोटे छोटे एक्रेलिक कलर्स के बॉक्सेस लेने थे, तो हम वही सोच रहे थे कौन से कौन से कलर्स लेने हैं। एंड पेंटिंग करते करते ये तो पता ही नहीं चलता कि कब वाइट कलर फिनिश हो गया। क्या आपके साथ भी ऐसा ही होता है? फिर मैं देख रही थी रेजिन्स, उसके मोल्ड्स, ग्लिटर्स वगैरह एंड मम्मा देख रहे थे कैनवसेस।
एंड यहाँ पे तो कुछ ऐसे डिफरेंट शेप्स एंड साइजेस के कैनवसेस थे जो जनरली हमें सारे शॉप्स में नहीं मिलते हैं।
कुछ पेंटिंग नाइफ्स देखी एंड क्या आपको पता है ये वाला सेक्शन तो अभी हमें देखना बाकी ही है। बहुत से cute cute and unique shapes के इरेजर्स थे एंड ये शार्पनर्स भी थे एंड इरेजर्स में से हमने एक सिलेक्ट किया।
दीदी वो देखो पोलराइड कैमरास ऊपर हैंग किए हुए हैं।
वाव, एंड यहाँ पे तो है बहुत सारे शो पीसेस एंड ये भी इरेजर्स की तरह बहुत ही क्यूट क्यूट है। ऑफ कोर्स वो सारे शो पीसेस पेन होल्डर्स भी है। Then music boxes देखे एंड टाइमर्स एंड ग्लास भी देखा जिसमें टाइम ऊपर मेंशन किया हुआ था। Then fridge magnets में तो स्पॉन्ज के पेस्ट्री, कप केक्स वगैरह वगैरह थे and to do fridge magnets भी। कीचेन्स में क्यूट क्यूट बनी, कवाई शूज भी थे। Then पांडा, कैप, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कीचेन्स थे।
दीदी इनमें से एक कीचेन लेते हैं ना?
यस, मम्मा को जो सबसे ज़्यादा पसंद आया वो हमने सिलेक्ट कर लिया। अब आता है chart papers and craft papers का खजाना, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंट साइजेस के, यूनिक कलर्स के एंड बहुत सारे टेक्सचर्स के क्राफ्ट पेपर्स थे। हमें कुछ क्राफ्ट पेपर्स ऑलरेडी चाहिए भी थे तो हमने वो सारे कलर्स फटाफट से सिलेक्ट कर लिए। ये ट्रांसपेरेंट ड्रॉर्स वाला ऑर्गेनाइजर बहुत यूनिक है ना, और उसमें हम नेम भी लिख सकते हैं कि अंदर क्या है।
दीदी सॉफ्ट टॉयज में ऐसा यूनिकॉर्न हमारे पास है ना?
यस, एंड वो भी पिंक कलर का। सो फाइनली हमारी शॉपिंग हो गई है एंड हमने फटाफट से बिलिंग भी करवा लिया। तो आ गए हैं हम घर पर, चलिए देखते हैं हम क्या क्या लेके आए हैं। तो चलिए एक एक करके फटाफट से देखते हैं हमने क्या क्या लिया है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है ये पेंसिल्स, ये वाली है डिज्नी थीम वाली पेंसिल्स एंड ये सारी है नियॉन पेंसिल्स। ये वाली मैं रेगुलरली यूज़ करती हूँ वही है, बट ये हम फर्स्ट टाइम ट्राई करेंगे। इन पेंसिल्स के साथ शार्पनर आता है और इसके साथ आया है इरेजर एंड शार्पनर। अब नेक्स्ट है ये मेटालिक मार्कर पेन्स, इसमें हमें मिला है टोटल टेन शेड्स। ये हाइलाइटर्स हमें थोड़ी सी यूनिक लगी because ये है पेस्टल हाइलाइटर्स। अब नेक्स्ट है ये क्लिप्स। अब अनपैक करते हैं ये क्यूट क्यूट स्टेशनरी। ये पूरा इरेजर है जो इस तरह से कुछ खुलता है। हम ऐसे सीजर से ढूंढ रहे थे जिसका एंड इस तरह से शार्प ना हो, तो चलिए इसे फटाफट से अनपैक करते हैं। हमने कुछ डिफरेंट डिफरेंट पेन्स ली थी, तो चलिए अब वो सारी ट्राई करते हैं। इनमें से कुछ हमारे पास ऑलरेडी है जो हमें चाहिए थी तो हमने ले ली एंड कुछ न्यू ट्राई करेंगे। मैंने हर एक पेन से उन्हीं का नेम लिखा है ताकि अगर आपको कोई पेन लेनी हो इसमें से तो पता चले।
ये वाली है पेंसिल बट कुछ इस टाइप की। एंड इसकी एक खासियत ये है कि इसमें पीछे यहाँ पे शार्पनर भी है। ये यूनिकॉर्न्स बहुत ही क्यूट लग रहे हैं। इनमें से ये स्काई ब्लू एक टेक्सचर वाला है एंड बाकी के सारे प्लेन क्राफ्ट पेपर्स है।
हेलो अमेजन्स, मैं तो एप्पल लेके खड़ा हूँ because an apple in a day keeps the doctor away.
ये है गोल्डन वाली की रिंग्स। हमें सिल्वर भी चाहिए थी बट वहाँ पे सिर्फ गोल्डन अवेलेबल थी तो हमने ये ले ली। ये है एक बहुत ही क्यूट सा mandala kit. Then acrylic colours, crew eye pins है और ये छोटी छोटी क्लिप्स है। ये है डिफरेंट साइज का कैनवास जिसकी साइज इसमें लिखी हुई है। Then resin mould, silver colour के छोटे छोटे लीव, फाइन टिप्स के पेंट ब्रशेस चाहिए थे जो थ्री साइज का एंड जीरो साइज का लिया है।
एक फेविकॉल।
देन ये डायरी ली है जो है single line and dotted notebook है फॉर जर्नलिंग। बड़ी वाली कलर पैलेट चाहिए थी, सो हियर इट इज. ये है वुडन कलर पैलेट एंड ये टेकेट सेल्फ एडेसिव है बट वॉल में स्टेन नहीं रखते और इन्हें हम बहुत बार रीयूज भी कर सकते हैं। कभी ट्राई नहीं किए तो सोचा एक बार तो लेने बनता है। ये वाले प्रोडक्ट तो इतनी यूनिक है कि मम्मा ने देखते ही तुरंत सिलेक्ट कर ली। ये है हमारा सुपर क्यूट की चेन एंड ये कार रियल में चल भी सकती है। अब नेक्स्ट आता है डिब्बे के अंदर डिब्बा। ये है हमारे पास एक डीआईवाई किट एंड ये भी। ये सारे थिंग्स हमने परचेज की है। आपको इनमें से बेस्ट कौन सी लगी कमेंट्स में बताना। बाय।